Hi, this is Amar and today in this video I am gonna show you how can we recover deleted photos on Android smartphones यानि आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ हम Android smartphones में delete की हुई photos को कैसे recover कर सकते हैं वैसे तो अलड़ी Play Store पे बहुत सारे ऐसे applications available हैं चिनकी सहायता से हम अपने photos को, contacts को या किसी भी media file का backup हम ले सकते हैं लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि हम जल्दी जल्दी में अपने important files का backup लेना भूल जाते हैं और युकि «sumardphones» का इस्तेमाल photos क्लिक करने के लिए भी किया जाता है इसलिए धीरे-धीरे करके ज़ब हम फोटो क्लिक करते जाते हैं तो हमारे phone memory का स्पेस भरता जाता है और एक समय ऐसा आता है जब हमें पने phone memory को खाली करना होता है spare करना होता है अब उस case में क्या होता है कि हम अपने phone memory में जब photos को delete कर रहे होते हैं तो कई बार important photos भी delete हो जाती है जो कि बाद में हमें अशास होता है कि यह photos हमें delete नहीं करनी चाहिए थी अब मैं क्या करूँ कैसे मैं उस photo को वापस लाओं और यह लाना possible तब होता है अगर आपने उस file का अलड़ी backup ले रखा है तब तो आप उसे restore कर सकते हो लेकिन अगर आपने उस file का backup नहीं लिया हुआ है तो आब हम उस file को कैसे recover करेंगे तो आज किस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ किस तरीके से हम android smart phones में delete की हुई photos को recover कर सकते हैं तो चलिए ज़्यादा time ना waste करते हुए अपना वीडियो start करते हैं और देखते हैं कैसे recover कर सकते हैं तो deleted photos को recover करने के लिए वैसे तो बहुत सारे tools play store पर भी available है कुछ applications ऐसे हैं जो तब वो करते हैं जब आपका phone android smart phone rooted हो कुछ ऐसे भी होते हैं जो rooted phones में नहीं बलकि common phones में भी वो करते हैं तो आज ऐसी है application के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ चलिए देखते हैं कौन से application हैं उसके लिए सबसे पहले हम open करते हैं अपना play store और play store में हमें type करना है disk digger जैसे कि आपको दिगरा है टॉप पे आप इस पे click कर दीजिए जैसे आप click करेंगे तो आप देख रहे हैं जैसा कि disk digger photo recovery और इसको google के end से 4.2 की star rating मिली हुए है और अब तक 50 million users ने इसको download किया है और अच्छे अच्छे review भी दिये गए है तो देखिए जैसे कि मैं अलड़ी इसको install कर चुका हूँ तो मेरे में दो options आ रहे है uninstall and open आप इसको install कर लिजिए अब जैसे आप इसको install करेंगे मैं इसको open कर रहा हूँ तो open करने के बाद आपको दिखाई दे रहा होगा जैसा कि इंटरफेस से उपर टॉप पे लिखा हुआ basic scan no root और नीचे लिखा हुआ full scan root required है इसका मतलब ये है कि अभी आप इसका basic इस्तमाल कर सकते हो यानि अभी हाल ही कि कोई photos है जिन्हों जो आपने गलती से डिलीट कर दी है आप अगर यहां से चाओगे तो वो recover हो जाएंगी लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपकी पुराने से पुरानी फोटो भी recover हो जाए तो उसके लिए आपको mobile phone rooted होना चाहिए तो फिलाल हम देखते हैं बेसिक स्कैन कैसे करते हैं तो उसके लिए आपको कुछ खास करना नहीं है स्टार्ट बेसिक फोटो स्कैन पर क्लिक कर देना है देखिए मैं क्लिक करता हूँ और जैसे ही मैं हिट करूँगा तो यहां पर recovery शुरू हो गई है अब यह आप देख पा रहे हैं कि यहां पर almost photos हमें दिखाई दे रही है यह photos का एक bunch है जिसमें deleted photos भी है और non-deleted photos भी है तो इसमें से जिस भी photo को हमें recover करना है हम उस photo पर click करेंगे और click करने के बाद हम recover पर click करेंगे और जैसे ही हम recover पर click करेंगे वो photo recover हो जाएगी हलाग कि हमसे device such as email dropbox or google drive save your files to the custom location on your device you will need to find the files yourself after saving and last one option है upload the files to an ftp server requires access to an ftp server तो मेरे लिए मैं कहूंगा आपसे कि आप बीच वाले option को चूज करिए second one और अपने phone पे ही कोई एक location दे दीजिए जहां पर आप उस file को recover करना चाहते हो तो मैंने recover कर दिया है अब आप जैसे देखेंगे file मेरी recover हो गई है तो बहुत ही simple सा method है जिसका इस्तमाल करते हुए आप भी अपने deleted photos को recover कर सकते हैं अपने photos को recover करिए और enjoy करते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजेगा